एक महीने के बाद जब उसका रेवेन्यू कलेक्शन हुआ उस वीडियो का, तो अगले महीने वो वीडियो के पैसे ही नहीं आए। Social Media पे एल्गोरिदम चेंज होता है, हर कुछ टाइम में चेंज होता है, और जो आप करते आ रहे हो ना, अगर आप वही करते रहोगे तो आप पिछड़ के रह जाओगे। या तो तुम इतने टैलेंटेड हो, अगर तुम इतने टैलेंटेड होते ना तो आज तक तुम्हारा कुछ हो गया होता, नहीं हुआ ना तो अब मेरी बात सुनो। तो जो अपने आप को देखता ना कि 2023 में यार मैं एक Youtube Channel शुरू करना चाहता हूँ या मैं कंटेंट बनाना चाहता हूँ, तो हम क्या करें? सबसे पहले,
अंग्रेजी में बात करो बिना डरे बिना शर्माए। Download Josh Talks English speaking app.
Hi, my name is Aayush Sapra. I'm a content creator and I have a collective community of around uh, uh, 1.8 million on multiple platforms like YouTube, Instagram and Facebook. और मैं तीन साल से पिछले कंटेंट बनाता आ रहा हूँ। मैं बेसिकली फूड पे ज़्यादा कंटेंट बनाता हूँ, लेकिन उसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं what I have done in the past जो मैं आपके साथ अभी शेयर करने वाला हूँ। Social Media में मुझे बहुत इंटरेस्ट आ रहा था, then I pursued that. मैंने वहाँ पर एक साल जॉब करी in a digital marketing company called T S D Media Private Limited, and it was an amazing company with amazing people. I thoroughly enjoyed my time spend there. उसके बाद जब एक साल के बाद I met a guy there वहाँ पर उस कंपनी में, एंड uh, हम लोग अच्छे फ्रेंड्स बने। उसके बाद उस लड़के का फूड में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था। ही he used to love food. उसको एंकरिंग, वो कैमरा के कैमरा शाय था बहुत ज़्यादा, लेकिन उसको फूड बहुत पसंद था। तो हमने साथ में डिस्कस करा कि चलो I I host your videos, हम लोग साथ में वीडियोस बनाते हैं, मैं आपकी वीडियोस होस्ट करूंगा और आप शूट वगैरह करना, एडिट उस वीडियोस को करना। एंड एक साल तक हमने दबा के फूड होस्टिंग करी, फूड रिव्यूज करे अलग अलग जगह के दिल्ली में, और ऑडियंस ने भी उसको बहुत अच्छा रिसीव करा। मेरे एंकरिंग के स्टाइल को भी थोड़ा अप्रिसिएशन मिला, क्रिटिसिज्म भी बहुत ज़्यादा मिला। मैं सच बता रहा हूँ, गाली भरे कमेंट्स वगैरह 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 बहुत कुछ आ रहा था, सच बता रहा हूँ। और वो दो तीन दिन चार दिन मेरे लिए ना बड़े बड़े डिप्रेसिंग से थे कि यार ऐसे कमेंट्स पढ़ना अपने बारे में तुमने लाइफ में ना सुने हो, ऐसी ऐसी चीज़ें people they take the shelter of internet and वो ऐसी ऐसी चीज़ें बोल देते हैं इरिस्पेक्टिव ऑफ वरिंग अबाउट कि वो दूसरे के माइंड को कैसे अफेक्ट कर सकती है। बट ठीक है, मैं आपको सच बता रहा हूँ, उस चीज़ से आपको डरना नहीं है। You have to get over that feeling, क्योंकि वही आपका डिसाइड करेगी कि आप इस करियर में या किसी भी करियर में आप आगे जा पाओगे या नहीं जा पाओगे। तो वो कमेंट्स वगैरह आए, बहुत बुरा लगा, बट काम नहीं रुकना चाहिए, काम आपका चालू रहना चाहिए, आपको खुद को नहीं रोकना। आफ्टरवर्ड्स एक साल के बाद हमने उस पार्टनरशिप को सोचा कि यार अब चीज़ें ना जम नहीं रहे because ideas match नहीं कर रहे थे। अब एक साल मैंने उसके लिए for his sake I did the food blogging thing, only food blogging thing. और मुझे था कि यार इसके साथ भी और चीज़ें करनी चाहिए ना, कितना कुछ है कंटेंट क्रिएट करने को, कितना कुछ है एक्सप्लोर करने को, हम क्यों नहीं कर रहे, हम सिर्फ फूड पे ही रिस्ट्रिक्ट क्यों हैं। लेकिन ओपिनियंस ना मैच नहीं खा रहे थे। तो आफ्टर वन ईयर हमने डिसाइड करा कि हम अब अलग अलग पाथ लेंगे। He went by the name of India It Mania, I went by the name of Aayush Sapra, my मेरा खुद का नाम, जिस नाम से मैंने चैनल बनाया और इसी एम के साथ बनाया था कि I want people to connect with my ideas and nothing else. ये 2019 वाज द ईयर जब मैंने कंटेंट क्रिएशन शुरू करा था, एंड 2019 वाज द ईयर जब मेरे डैड को कैंसर डिटेक्ट हुआ था। He had lung cancer stage four.
और छः महीने पहले, उनके गुजरने के छः महीने पहले मुझे इस चीज़ का पता लगा था कि उनको लंग कैंसर है। एंड वो जो एक न्यूज़ थी कि मैंने अभी अभी शुरू करा है, मेरे को मज़ा आने लगा है, अब मैं अर्निंग शुरू करी है मैंने उस चीज़ में, और उसी दौरान वो न्यूज़ मिल गई कि यार पापा को लंग कैंसर है, तो वो बहुत ज़्यादा एक आ, आ, तोड़ देने वाली फीलिंग थी। वो छः महीना आ, मेरे को पता है मैं कैसे काम के बाद घर जाता था and I used to see him are with this feeling कि यार कभी भी it can be the last day of his life, because doctor ने बोल दिया था कि आप ट्राई कर सकते हो chemotherapy and other things, but guarantee नहीं है कि हील सर्वाइव। गारंटी क्या मतलब श्योरिटी है कि छः महीने नहीं सर्वाइव कर पाएंगे, कभी भी उनको कुछ भी हो सकता है। और तो वो चीज़ बहुत ज़्यादा डिप्रेसिंग थी कि वापस आओ एंड सी his face और सोचो कि कभी भी अब लास्ट टाइम हो सकता है जब आप पापा के साथ हो। काम भी नया था, अपना खुद का काम था, किसी में जॉब तो नहीं कर रहे थे कि ऑफ ले सकते थे, घर से कर सकते थे, आपको खुद ही मैनेज करना था काम भी। और कहीं ना कहीं उसमें भी पार्टनर से भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रही थी, क्योंकि वो भी कह रहा था हमारा नया काम है, काम पे ध्यान देते हैं, बट मैं इमोशनली नहीं हो पा रहा था कि मैं दोनों चीज़ पे ध्यान दे पाऊँ। तो छः महीने हुए जब मैंने पार्टनरशिप में अलग हुआ दिसंबर में, same month my dad expired on it was twenty seventh December I believe. और और नहीं था मतलब कीमोथेरेपी भी वर्क नहीं करनी थी, और छः महीने के बाद वो चले गए। आफ्टरवर्ड्स थोड़ा सा चीज़ें स्टेबल हुई, तो मैंने कहा चलो अब एक्सपेरिमेंट का टाइम आ गया है। अब मैंने शुरुआत करी थाली चैलेंजेस या अलग अलग फूड चैलेंजेस इंट्रोड्यूस करने की। तो we did a video जिसके अंदर एक थाली चैलेंज किया हमने, जिसके अंदर हमने एक ऐसी थाली दिखाई जिसमें अगर लोग उसको कंप्लीट कर लेते हैं तो they get two lakh rupees of cash prize. Genuine था वीडियो, हमने करा। हम मैंने उसमें थोड़ा सा कॉमेडी एलिमेंट ऐड करने की कोशिश करी, जैसा मेरा हर हर बहुत टाइम से मन था कि यार मैं थोड़ा सा कॉमेडी, थोड़ा सा एंटरटेनिंग बनाना चाहता हूँ वीडियोस को। जैसा आप देख भी रहे होगे आजकल टेक बर्नर वगैरह ये चैनल अच्छा कर रहे हैं क्योंकि ये टेक्नोलॉजी के साथ साथ एंटरटेनमेंट भी सर्व कर रहे हैं। आजकल हर चीज़ में entertainment is very very compulsory. चाहे आप इंडियन आइडल देख लो, वो लोग भी चाहे रोना धोना दिखाते हैं पर मसाले मसाला डालते हैं भाई, मसाले के बिना इंटरनेट पर कुछ नहीं चलता। तो मैंने थोड़ा सा एंटरटेनमेंट डाला एंड भाई सच बता रहा हूँ, वो मेरे बस मेरे को अभी तक वो मोमेंट याद है जब मैंने वो वीडियो पब्लिश करी थी। एक तो वो कैश प्राइज ऐसा था कि लोग सुनकर बड़ा खुश हो गए थे उस वीडियो को देखकर। सेकंड, मेरा प्रेजेंट करने का तरीका लोगों को इतना पसंद आया कि one day and that video got got eight million views on Facebook and I was on the sky कि भाई मजा आ गया। ये पहली बार ऐसा हुआ था जब मुझे अपने करे हुए काम पर गर्व हो रहा था। बट मैं आप, अब आपको एक चीज़ बताता हूँ कि ऐसा नहीं है कि हर चीज़ मेरे लिए अच्छी अच्छी गई थी एंड I only सिर्फ सक्सेस सक्सेस मिली थी, फेलियर्स भी बहुत आए थे। एल्गोरिदम बदलता है, Social Media पे एल्गोरिदम चेंज होता है, हर कुछ टाइम में चेंज होता है, और जो आप करते आ रहे हो ना, अगर आप वही करते रहोगे तो आप पिछड़ के रह जाओगे। You have to experiment. For example platforms में ना कई आ, हमारे साथ जो सबसे बड़ा चैलेंज क्या होता है कि हमारी वीडियोस का इकलौता जो अर्निंग सोर्स होता है that is our ad revenue, कि हम लोग वीडियो डाल रहे हैं उसके बाद गूगल से या फेसबुक से अलग अलग प्लेटफॉर्म से हमें एड रेवेन्यू मिलता है, जिससे हम लोग सर्वाइवल कर पाते हैं और अपने कंटेंट और अपने काम को ग्रो कर पाते हैं उस पैसे की मदद से। बट कभी कभी क्या होता है, मैंने किसी वीडियो पर एक महीना पंद्रह दिन का एफर्ट डाला, लेकिन इस वीडियो में एक गलती हो गई, मुझसे एक गाना यूज हो गया या फिर एक छोटी सी मे बी कुछ भी एलिमेंट बोल लो जो कि उनकी पॉलिसीज के खिलाफ है। क्या होता है, आपकी आपकी वीडियो डिमोनेटाइज हो जाती है एंड आपको तब इतना बुरा लगता है और वो इतना बड़ा सेटबैक होता है ना, क्योंकि आपने अपनी सब कुछ इन्वेस्ट उस पर कर रहे हो, उस कंटेंट को प्रोड्यूस करने के लिए मेहनत डाल रहे हो, टाइम डाल रहे हो और कुछ नहीं सोच रहे, नए आइडियाज नहीं सोच पा रहे, लेकिन उसके बावजूद जब कंटेंट नहीं चलता या फॉर एग्जाम्पल डीमोनेटाइज हो जाता है तो वो बहुत ज़्यादा डिप्रेसिंग फीलिंग होती है। कई बार ऐसा हुआ कि मेरा channel without any reason they suppose कि इस चैनल पर कोई प्रॉब्लम है तो उसको डीमोनेटाइज कर दो, तो वहां पर उनको बहुत ज़्यादा मेल्स डाले, इतने दिनों तक रिवर्ट करने की कोशिश करी। फॉर एग्जाम्पल वो वीडियो मैं जो आपको बता रहा हूँ, जो वीडियो मेरी बहुत ज़्यादा वायरल हुई थी, तो उसके बाद एक महीने के बाद जब उसका रेवेन्यू कलेक्शन हुआ उस वीडियो का, तो अगले महीने वो वीडियो के पैसे ही नहीं आए। एंड I am thinking कि भाई ये क्या हुआ, मैंने तो इतना अच्छा काम डाला था, वीडियो भी अच्छी चली थी, पर पैसे क्यों नहीं आ रहे हैं। Then mail भेजे, चार पाँच छः दिन बाद रिप्लाई आया। अब वो बोलने में आसान लग रहा है कि चार पाँच छः दिन बाद रिप्लाई आया, पर वो छः दिन मेरी कैसी हालत थी ना वो मैं ही जानता हूँ कि मेरे को खाना नहीं खाया जा रहा था। तो एक महीने के बाद वो सॉल्व हुआ, उसके बाद थैंकफुली पैसे आ गए, तो जाके दिल को थोड़ी तसल्ली मिली। तो भाई बहुत सारे चैलेंजेस होते हैं जो आपको फेस करने पड़ते हैं, बट आपको हार नहीं माननी। अब आते हैं उस पर कि जब मैंने इंडिविजुअल एक जर्नी शुरू करी तो कौन सी ऐसी चीज थी जो मैंने अप्लाई करी, जो मेरे लिए वर्क करी, जो शायद आपके लिए भी काम करेगी। जिसमें नंबर वन थिंग जो मैं अपना इंस्पिरेशन समझता था अपनी यूट्यूब जर्नी का इंडिविजुअल वाली, वो था मिस्टर बीस्ट, कि मेरे को उनका कॉन्टेंट स्टाइल बहुत ज़्यादा पसंद था। और जैसे वो अब उनकी कुछ टिप्स थी जो मैंने अपने कंटेंट में अप्लाई करी, जो मेरे लिए भी काम करी, जिसमें नंबर वन थी स्ट्रेट टू द पॉइंट, कि उनकी आप वीडियो खोलकर देखोगे ना, वो सीधा के सीधा बताया जाता है कि इस वीडियो में वो क्या करने वाले हैं। इससे आपके रिटेंशन को हेल्प मिलेगी। कैसे? जो लोग आपके टॉपिक में इंटरेस्टेड होंगे कि उनको इसके बारे में जानना है, आप सीधा उनको बता दो मैं आज वीडियो में ये करने वाला हूं, उनको पसंद आएगा, वो रुकेंगे नहीं तो वो वहीं क्लिक ऑफ कर देंगे, और जो रुकेंगे ना वो एंड तक जाएंगे। सच बता रहा हूं, ये चीज काम करती है। सेकंड, अगर हो सके तो end your introduction with a question, with a surprise element. लोगों के लिए यार छोड़ो ना, थोड़ी चीजें छोड़ो उनके लिए, लीव समथिंग फॉर एग्जाम्पशन, उनके लिए क्वेश्चन छोड़ दो। फॉर एग्जाम्पल बाबा मैं आज ये करने वाला हूं, तो लेट्स सी कि मैं सक्सेसफुल हो पाता हूं या नहीं। मैंने बहुत लिविंग ऑन जीरो वाली बहुत सारी वीडियोस बनाई और हर किसी के एंड में एक क्वेश्चन था कि चलिए देखते हैं क्या मैं इसके एंड में सक्सेसफुल हो पाता हूं या नहीं हो पाता। एंड बहुत लोगों के मन में वही क्यूरियोसिटी, भाई क्यूरियोसिटी से ही कंटेंट चलता है। क्यूरियोसिटी डेवलप हो गई कि मुझे जानना है यार ये बंदा सक्सेसफुल हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, तो चलिए देखते हैं। फिर आपका कंटेंट अच्छा हुआ तो लोग रुकेंगे, नहीं हुआ तो कोई फॉर्मूला आजमा लो, नहीं टिक पाओगे। पहले तो कंटेंट पे काम करो और सेकेंडली ये चीजों को अप्लाई करो। सी फिर अगली चीज जो लोग मेरे ख्याल से बहुत ज्यादा इस चीज में खुद को रिस्ट्रिक्ट कर लेते हैं, जब हम नए कंटेंट क्रिएटर्स बनते हैं ना, तो अपने अंदर ये फीलिंग तो कभी मत आने देना कि भाई मैं कैसे किसी से इंस्पायर हो सकता हूं, मैं तो कुछ अलग बनाऊंगा, कुछ ऐसा बनाऊंगा जो दुनिया ने नहीं देखा होगा। देखो, या तो तुम इतने टैलेंटेड हो, अगर तुम इतने टैलेंटेड होते ना तो आज तक तुम्हारा कुछ हो गया होता, नहीं हुआ ना तो अब मेरी बात सुनो, अगर तुम इतने टैलेंटेड नहीं हो कि तुम्हारे में अंदर वो बहुत ही यूनिक चीज बनाने की काबिलियत है, तो फिर एक काम करो, बनाओ, कुछ भी बनाओ। स्टार्टिंग में ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है कि तुम्हें क्या बनाना है क्या नहीं बनाना है। Just focus on the quantity और धीरे धीरे अपने अंदर, अपने काम के अंदर क्वालिटी लाना शुरू करो। क्वांटिटी में डालो, पहले अपने आप को कंसिस्टेंट बनाओ। जब तुम्हें मजा आने लग जाएगा ना काम करने में अपने आप, मेरे साथ भी कई बार हुआ है यार, मैं शूट से वापस आ जाता था कि मेरे को करेज नहीं होता था बोलने का। तो ऐसा नहीं करना है, करते रहो, हार नहीं माननी है, करते रहो, क्वांटिटी में बनाते रहो चीजें और धीरे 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 अपने काम की क्वालिटी इंप्रूव करते रहो। फिर देखना लोग अपने आप रिटेन होने लग जाएंगे। सबसे पहले तो उनको पता लगना चाहिए ना कि तुम तुम इस चीज के बारे में एक्साइटेड हो, तुम कंटेंट बनाना चाहते हो। तो ऐसे ही आप लोगों को भी कभी गिव अप नहीं करना, ना ही क्वांटिटी पर ना ही क्वालिटी पर। पहले क्वांटिटी पे फोकस रखो, देन क्वालिटी इंट्रोड्यूस करो। अब देखो, मैंने आपको अपनी स्टोरी बता दी कि भाई मैं कैसे Content Creator बताया। अब आपने इस वीडियो पर क्लिक करा है तो इसी होप में करा है कि आप इस वीडियो से कोई लर्निंग लेकर जाओगे जो कि आप अपनी लाइफ में अप्लाई कर सको, ताकि आप भी सक्सेसफुल हो पाओ। आई गेस सबका एम यही होगा। तो यहाँ पर जो भी अपने आप को एक फ्यूचर Content Creator देखते हैं, पर से कंटेंट क्रिएटर्स की हम बात करेंगे, और भी इंडस्ट्री में आप सक्सेसफुल हो सकते हो या फिर आप जाना चाहते हो तो कर सकते हो, पर अभी हम कंटेंट क्रिएटर्स की बात करेंगे। तो जो अपने आप को देखता है ना कि 2023 में यार मैं एक Youtube Channel शुरू करना चाहता हूँ या मैं कंटेंट बनाना चाहता हूँ, तो हम क्या करें। सबसे पहले मेरी जो सजेशन रहेगी कि आप, आप जिस भी नीश में जाना चाहते हो ना, फूड में जाना चाहते हो, लाइफस्टाइल में जाना चाहते हो, व्लॉगिंग में जाना चाहते हो, सबसे पहले उन चैनल्स को स्टडी करो जो उस, उस इंडस्ट्री में अच्छा कर रहे हैं। जस्ट सी कि उनका कौन सा ऐसा काम है, क्योंकि हर का डिफरेंट है। मैं आपको आज फूड का बता दूंगा, मैं आज, आज आपको अपने लाइफस्टाइल का बता दूंगा, बट और कई सारे जॉनर्स हैं जो अभी भी बचे हैं जिसमें शायद आप बनाना चाहते होंगे, टेक्नोलॉजी में बनाना चाहते हो, तो देखो सबसे पहले उन क्रिएटर्स का कि वो क्या कर रहे हैं जिनको आप लुकअप टू करते हो। उनका ट्रेंड, थोड़ा सा मार्केट का ट्रेंड को समझो, क्योंकि मार्केट का ट्रेंड ना बहुत जल्दी बदलता है। आज ये वाले तरह के चैलेंजेस चल रहे हैं, आज इस तरह की वीडियो चल रही हैं। फॉर एग्जाम्पल, पहले एक ट्रेंड आया था जिस दौरान आशीष चंचलानी, भुवन बम, ये सब बहुत ज्यादा चले थे, एंड that was की ब्रदर सिस्टर ये वो फलाना ढिमकाना कॉमेडी स्केचेस बनते थे बहुत रिलेटेबल टॉपिक्स पर। तो उस टाइम में उनकी वायरलिटी उनको मिली। अब वो लोग भी अलग टॉपिक्स बना रहे हैं क्योंकि अब उनको ट्रेंड की जरूरत नहीं है। बस स्टार्टिंग में उन्होंने भी बहुत ट्रेंड को फॉलो करा था। तो don't be ashamed to follow trends. जो भी मार्केट में उस समय चल रहा है आप उसको फॉलो करो, आप उसको यूज करो अपने कंटेंट में और देखना कि कैसे, क्योंकि वही चीज सजेस्ट होती है यार, जो चीज ट्रेंडिंग चल रही है ना उसके ही सजेशन बॉक्स में आपकी वीडियो तभी आएगी जब आपकी भी मिलते जुलते टॉपिक पर होगी। फॉर एग्जाम्पल, एक टॉपिक चल रहा है कि मैं पूरा दिन गुजारूंगा आज बिना पैसों के, तो आप उसके अंदर थोड़ा सा ट्विस्ट डाल दो। आप बोलो मैं दो दिन गुजारूंगा या मैं इतने इतने चीजों के साथ, मैं आज बिना, आज पैसे, मैं आज पूरा दिन गुजारूंगा बट बिना इस चीज़ के, बिना उस चीज़ के। फॉर एग्जाम्पल आप कुछ भी ट्विस्ट ऐड करके एक नया कंटेंट क्रिएट करने की कोशिश करो और फिर देखना जब वो लोग उस टॉपिक में इंटरेस्टेड होंगे ना, तब वो आपकी वीडियो भी क्लिक करके देखेंगे, चल देखते हैं इस बंदे ने क्या नया बनाया है। बिल्कुल आपको कॉपी करने की जरूरत नहीं है, वो मैं कभी भी सजेस्ट नहीं करूंगा, बट आप इंस्पायर होकर थोड़ा सा ट्विस्ट ऐड कर सकते हो अपनी यूएसपी दिखाने के लिए। चलो I end this video with one motto, जो कि मैंने इस वीडियो में भी पहले स्टेट किया था, एंड दैट इज कि आप कुछ भी बनना चाहते हो, आप कुछ भी करना चाहते हो, आप एक चीज करो, आप एफर्ट लेना शुरू करो। आप खुद को सोफा से उठाओ, बेड से उठाओ और आप करने की कोशिश तो करो। फिर देखो अगर आप किस्मत भी आपका साथ दे देगी ना, तो definitely you will become something in life. And with that, अगर आपको मेरा बोला हुआ कुछ भी पसंद आया, just check out my channel और with the name of Aayush Sapra and Josh Talks Hindi को भी सब्सक्राइब कर लेना यार, यहीं पर देखने को मिलता है आपको इतना amazing content. And thank you so much for having me, thank you guys, take care.
अगर आप इस टॉक के एंड तक पहुंच चुके हैं तो मैं आपको जोश Talks का एक दूसरा रूप भी दिखाना चाहता हूं, जिससे मैं काफ़ी देर से जुड़ा हुआ हूं और मुझे बहुत बहुत ज़्यादा पसंद है कि वो क्या कर रहे हैं। Josh Talks ने एक नया ऐप लॉन्च किया है जिसका नाम है जोश Skills। अब वो नया नहीं रहा, काफ़ी टाइम से है, लाखों लोग उसको अब यूज़ करते हैं। और जोश Skills पे आप अपनी ज़िंदगी के लिए कोर्सेज ढूंढ सकते हैं। वो कोर्स नहीं जो आपको physics, chemistry, commerce, business studies पढ़ाएंगे, वो कोर्सेज जो आपकी ज़िंदगी में आपको कैसे जीना चाहिए वो सिखाएंगे। मैंने खुद जोश Skills पे बहुत सारे कोर्सेज बनाए हैं, पब्लिक स्पीकिंग पे, इमोशनल क्राइसिस कैसे हैंडल किया जाए, अपनी पर्सनालिटी कैसे डेवलप की जाए। हर एक कोर्स में डेली क्विजेज हैं, एक्सरसाइजेज हैं, एक बहुत ही खूबसूरत कम्युनिटी है जो आपको सपोर्ट करेगी, आपको इनकरेज करेगी। आज ही डाउनलोड करें जोश Skills का ऐप और उनके कोर्सेज एक्सप्लोर करके अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाएं।